यर्प वह कि कि अप्र पिस प्रफिट्फुली यूज कर रहे हूं बड़ा मुल्यवान समय है यह पिए पर बड़ा उंफॉर्टवन ही है कि हम लोगों को ऐसे क्लास और्गनाइज करना पड़ रहा है। यह हम लोगों के स्टुड़ी का मौड नहीं है। और आपकी समस्याओं को मैं समझ रहा हूं। लेकिन हमें अंधेरे में भी प्रकास खुननी है। हमें निगेटिव में से भी पॉजिटिव निकाल लेना है। यह ओनलाइन क्लास आपको एक अपॉचुनिटी प्रभाइब कर रही है। कि आप आने वाले समय में जो हाइर क्वालिटी मीडियम आने वाले हैं। स्टड़ी के उसको अभी ही इंपार्ट करें। उसको अभी ही ग्रहन करें। यह एक मौका है। यह एक मौका है। Many more times I have told you that there are two types of people involved. One for whom the problem remains the problem and the other for whom the problem becomes the challenge. And I am 100% sure that for you this problem is not the problem. This is a challenge and you will accept it. Without wasting your time since it is our first lecture. Therefore in our first lecture I would like to introduce you something about your syllabus. and thereafter from the next lecture we shall start our study. First, being a teacher it is our responsibility to make you aware about your social responsibility as well. जैसा आप जानते हो हमारा देश, हमारा समाज, हम और आप कोरोनावाइरस से जूज रहें। हमें इससे लड़ना है। और हम लोग जीतेंगें, we can and we will. इसके लिए केवल और केवल आपको कुछ आत्रानियां बरतनी हैं. अपने हाथों को बारवाल धोते रहें सावन से, सोशल डिस्टेंसिंग मैंटें करें, सोशल डिस्टेंसिंग मतलब अपने परिवार जरों से भी एक दूरी में रहें, बाहर से जब धर आये तो अपने कपलों को साफ करें, अपने हाथों को साफ करें, आप परिवार के लोगों के लिए रिस्क नहीं बन सकते अपनी जान बचाए अपनों की जान बचाए सोचल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें समाज में अन्री लोगों को इसके प्रति जागरों करें जिस यूर रिस्पोंसिलिटी आपको मैंने को सिखाया फ्रहाया है उसमें केबल किताबी सिख्छा नहीं है यह आपको भी सिख्छा नहीं है विपाइवान मैंने क्वी बारांको समाजिक चीजों के बारे में बचाया है और जो मैंने बताया है आपको उन चीजों को प्राएव की तौड़ दरसाने कहें एक बड़ा अच्छा मौका है् आप समाज को जागरूप करें लोगों को बताएं कि sortingcker oxy को हम सेफ ना करें यह तो को अभी की बात आप सब को यह भी मालूम होना चाहिए कि अपनी online class एक लंबे टाइम की यह नहीं चलने वाली है मुझे पूरा विश्वास है कि अन्देरा छटेगा मुझे पूरा विश्वास है विदिन 20-30 डेज बोथ आपस्वी बोथ आपस्वी टुगेलर एक वीफोर आपको एक काम जरूर करना है कि यह जो प्रॉसेस हम लोगों ने शुरुआ की है आपको यूट्यूब पर देखना ख़ल रहा है अप्लोड इस वीडियो को अगर हम लोल लाइव करना चाहें उसका एक रास्ता है वह आपको मेरे से ज्यादा पता है क्योंकि कम से कम इंटरनेट की मोवाइल की जानकारिया आपको भी मालुम है कि मेरे से आप सबको ज्यादा जाए ज्यादा है आप कम से करें कि कम से कर ठाइबर हो कि अपनी क्लास लाइफ दो पाए हैं एक उप्सक्राइबर होने अरन्य विरमना है दूसरी दूसरी बाह्य के जाय।ra कहा प्रनुपर लेके जाय ताकि अमकलें हम दूसरी बाह्य कर पाये। इसलिक के जान वन्हों दूफ विश्चान तोंकर विश्चाय थे शतने सबस्त्री हएं, You might be remembering that in the past I have many more times told me that we are completely aloof of one thing and that thing is that self introspection. कोसिंग कोचिंग जाते हैं, कोचिंगे हुए होम निरी कोचिंग के अपनी स्टेडिक की चाहिए। कौन सा बेहतरीन रास्त है गाइड तो मैं करूंगा आपको गाइड करता रहूंगा कैसे पढ़ना है एक ही सब्जेक्ट इनी इसकी बात नहीं करता है और सारे सब्जेक्ट में और इसके लिए हम लोग एक साथ हम लोगों ने कॉलिबरीशन किया से आप चैनल सर्च कर सकते हो चंदन सबसे आपकी बाते हो सकती हैं पुशिस क्लासे के नाप पर पंकर सर और हम है पंकर सर के गॉल्डन क्लासे सापने मिश किये हैं पहले हैं आ यह वोग ये बड़ा अच्छा नौक है पंकर सर को भी जानने का आप उनकी क्लासेश को समझें देखें and I am 100% sure that you will enjoy this experience. He is one of the best. So try to listen to him. Try to get more and more whatever he teaches you. अभी की जो विहार का जो रिजन्ट आया है वो सब को पता है कि वाइट टू टेंग में फोर टॉपर्स फोग कोईश इसके हैं इसके और उसमें मेरी कावियत कम मायने रखती है उसमें आपका योगदान जबरदक है जार्खंट का तो रिजन्ट भी आया नहीं है सिवीएसी का रिजन्ट भी आया नहीं है एंड आइंग और नेट परसंट शूर दाट दाट विए इकोली भी गुज़ी तो आपको करना क्या है कि अपने पुर्व वर्थिस छात्रों को पराजित करना है रिजन्ट के माम लिए और बेहतर करना नियास नहीं होना मैं श्योर हूं कि मैई से हम लोग एक गगग होंगे मुझे नहीं लगता कि अप्रेल में कोई बहुत चमतकारिक परिवर्थन होने वाला है बट फ्रॉं में वाइं 100 परसंट श्योर दाट आवर क्लास विल भी विल रन आज इजूले तब तक हम लोगों ने जो मैक्सिट अरेजमेंट किया है उसको इंजॉय करें उसको जेले ने इंजॉय करें सीखें उससे ज़्यादा चेज़ादा आज मैं पहली लेक्चर में दोनों बोर्ड बीसी बी एक जैक सी बीसी दूसरा दोनों आप समझें अपने स्लेवर को ताकि आगे क्या करना है कैसे करना कैसे परणना उन सब चीजों के बारे मां लोगो समझ पाएं कि तो लेकर स्टार्ट अंडर्स्टेंडिंग अब चलेबस यह BACB का सिलेवर से बिहाग रोट का सबको मालू है कि आपको वन एंडे मांक्स की एक्जामिशन देनी है आणडर्सक्याक्स प्रणैशन प्रणा कि दियुटार्स के गएक्रमा आपको नहीं उससे 15 नमर के objective question होगे और grammar से practice marks के objective question होगे आप जो nots लोगे, when you check your notes, you will be clear that how many chapters do you have to study in grammar? let me clarify some of them like tense, like voice, like narration, like article, like subject, verb, agreement, like parts of speech, phasal verbs, these are some chapters which you have to study at joining of the sentences, so grammar 35 marks, books 2 books as I told you as here, those 2 books are rainbow part 2 and story of English and that we give you 15 marks, total 15 plus 35, 50 marks, 50 marks questions will be asked from subjective section, a से 8 नमर का होगा, पाच्छे एसे रहेंगे, उसमें से किसी एक का ही आपको लिखना है, और वो 8 नमर का होगा, तीन, पाच्छ आपका दिया हुआ रहेगा, उसमें से किसी तीन का ही जवाब, let me repeat once again, you have to answer only 3 questions out of 5, and वो है समरी, समरी किसका प्रोज का, कहानी का, जैसे आपने पढ़ाएं इंडियन सिव्लाइजेशन एंड कल्चर, भारत इज माई होम, एफिंच आप्स ना, यह सारे जो चैप्टर्स हैं, उसमें से किसी एक की समरी लिखनी है, उसमें से किसी एक का जवाब देना है, समरी लिखनी है, उसके बाद, स्टोरी आप इंगलिस एक बूख है, उससे कुछ कुछ जो नॉट्स में आपको मिली जाएगा, मैं बार बार कराँ, का आपको, you do not have to be impatient, in upcoming future, we shall be together, and in नॉट्स you will know, what is this, स्टोरी आप इंगलिस, match the following में, एक तरफ स्टोरी के राइकर का नाम रहेगा, और एक तरफ स्टोरी का नाम रहेगा, आपको match करना है, वो unmatched होंगे, उसको match करना है, ठीक, या तो story section से रहेगा, या poetry section से रहेगा, कविताओं के नाम रहेगा, उसके कवियों का नाम रहेगा, उसको match करना है, है और नास्ट है ट्रांसलेक्न लेशन गेंगें और उस में से किसी पांच का आपको ट्रांसलेशनक करना है लेकिन जाएसा आपमेंस Amỗi ट्रॉंघ meaningful आभी तबन जाता है यहीं टीं लिख लेना है आपको उससे जाता नहीं करना यह इस पांचों में से जो कोई तीन आपको मालूम हो और हरें का वेल्यू पांच मांस होगा तो सवागे उससे पांच गुना तीन कोईट्री में भी रहेगा उड़ी चार मार्क्स का ताप जो तूटों करोगे तो चार और चार पोर एंट मार्क्स हो एक प्लास फिप्टीन ट्वैंटीटी एड़ एट ऐसे तो थर्टीवन के बाद एक रिम्स जवाब आपको देना है जो कि पांच नमर का होगा वाशा को सब्सक्राइब तर पांच किसे कहानी से और कई ता से आप चाहू तो तस नम्मर का होगा लास्ट में दो पैसे रहेगा और उसमें से किसी एक ही पैसे का आपको जवाब देना तो उसकी वैल्यू होगी चार मार्स तो चार दस चौग पाच इनीस यह दोनों जो होता है कि आठ शक्ताइस यह पंद्रे नम्मर 22 और यह आज का एसे फिप्टी मार्स जे फिप्टी मार्स होगी आपका सब्जेक्टिव सेक्शन और उपर में जैसा आप देख रहे हो वो फिप्टी मार्स और जेक्टिव कोश्चन यह आपका सिलेबस है अगले लेक्चर में हम लोग जानेंगे टेंस को और उसको प्रॉपरली हम का I am 100% sure that you are ready you have to pull up your socks you have to be ready for upcoming lecture lecture and you must try to understand if there any problem appears tell me frankly through any channel either through whatsapp or through this channel sir we have these problems and I will try my level best to solve your all problems thanks यह स्रेवस जैक सी बीएसी का जैसा आप देख रहे हो ग्रूप ए ग्रूप बी और ग्रूप सी तीन ग्रूप होंगे और तीनों ग्रूप मिलाकर करके शवाव गूप से आपको पता है वह हंडेड मार्क्स का होगा ग्रूप ए में डो पैसे है एक पैसे जो कॉम्प्रीहंसन है वीच यू है मैनी मोर टाइम स्टुड़ी कोई स्टूरी का कोई सेक्शन रहेगा कोई रैटिंग सेक्शन का पंदरभी स्लाइंग रहेगा उसी से संबंदित कोश्चन रहेंगे और उसका जवाब आपको लिख लिखना है कैसे लिखना हम लोग प्लासिस में समझें आने वाले का वह बारे माक्स का होगा दूसरा होगा पैसे नॉट मैं यह थोड़ा से डिफिकल्ट है जो कि नया कॉंसेट है आपके लिए तो यह भी आर्ट नमर का हुगा कैसे जिए मैं बार बार कहारो कैसे करना मैं क्या क्या है वो देखेंगे notice or advertisement let me repeat once again notice or advertisement it means you have to answer either the notice or the advertisement not both and that the word limitation will be of 50 to 60 words तो वो पाश नम्मर का रहेगा there will be a letter and the word limitation is 100 to 120 words and that will be of 10 marks there will be an article the word limitation is 150 to 180 words that will also be of 10 marks report the word limitation is again 100 to 150 words and that will also be of 10 marks total 10 10 10 plus 5 35 35 plus 20 two passages 55 group C is from the books section Flamingo and Vista you have to study two books and I am 100% sure that all of you are aware about this fact those two books are Flamingo and Vista from Flamingo you will be given the questions that will give you 30 marks and the distribution of questions is such there will be a long question that will be of 10 marks there will be 5 short questions that will be of 10 marks as well 2 to each so 10 plus 10 from close section 1 extraction I will tell all the instructions you will know that will be of 10 4 we will tell you here which you will tell you where the you have to do एक long answer type question रहेगा साथ नम्मर का Let me repeat once again, there will be a long type question and that will give you 7 marks and remaining 8 marks will be asked from short question answer. There will be 4 short question answers and 2 each means 2 into 4, 8. 8 plus 7, 1 long answer. 8 plus 7, 15 marks. This is your slivers, अब अपने slivers को हम अगले lecture से smoothly start करेंगे, हम writing skill में घुसेंगे, writing skill समझाने की कोसिस करेंगे, class में भी कुछ बाते हो चुकी है, हमने start भी करिया, add to quality यहादे class में, नहीं फिर से मैं notice section से आगे बहूंगा आगे lecture में, और I hope कि आप इस मौके को ज़्यादा से से आप मेडियम से हमको inform कीजिए, WhatsApp group भी है, YouTube के उपर भी आप अपनी टिपन निया भीज सकते हैं, अगर कोई problem है, तो जरूर पूछिए, ताकि मैं उसको solve कर चूँँ, thanks